अब बात करते हैं भोपाल की जहां TIT कॉलेज के बीटेक के चात्र के सीहोड जिले के पास अमरगर जहरने में डूबने से मौत हो गई है हासा मंगलवार दोपहर को हुआ था 20 वर्सी चात्र दीपेश कुमार साह बिहार के मधवनी जिले का रहने वाला है भोपाल से कॉलेज के चारपाट चात्र सीहोड जिले के साहगंज के पास विंध्याचल परवत इस्थित अमरगर जहरना पर पिकनिक मनाने आये थे सभी दोस्त जहरने के कुंड में नहा रहे थी तभी दीपेश कुमार साह का पैर फिसला और वह कुंड के गहरे पानी में चला गया जिसे बचाने का प्रयास साथियों ने किया पर दीपेश साह कुंड के गहरे पानी में डूब किया था जंगल में निडवर की समस्या रहती है जैसे तैसे अन्य दोस्तों ने कॉलेज प्रबंधन और पुलिस को सूचना दी जिसके बाद साहगंज थाना पुलिस अमरगर ज़रना अस्थल तक पहुची थी चातर की तलास के लिए रिस्क्यों सुरू किया गया करीब दो घंटे की मेहनत के बाद चातर दीपेश साह के सब को बाहर निकाला जा सका साहगंज पुलिस पंचनामे के बाद रात करीब आठ वजे उसके सब को पोश्टमाटम के लिए सियस्सी बुधनी लेकर आये थे अगनी SDP ससांग सिंग ने बताया अम्रितक छात दीपेश साहपिता चंदरकान साह उम्र 20 वर्च टी आइटी कॉलेज भोपाल से बीटेक कर रहा था इंद्रपुरी सी सेक्टर थाना पिपलानी भोपाल में किराये के माकान में रहता था मोंडोप से थाना लोखा जिला मधुवनी बिहार का निवासी है पुलिस मामले की जाज कर रही है